ओके एलो फ्रेंड कैसे हो आप सब में हूँ विशी और आप देख रहें बॉन्टू इन्वेश योट्यूब चैनल बजाज फाइनस कोटर वर्न के बहतरिन रिजल्ट आ चुके फिर भी 4% की गिरावट चलिए जानते क्या इसकी रिजल्ट रहें और कहां हमें बाई करना चाहिए इन फ्यूचर के लिए और अभी तका आपने हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए एसे वीडियो हम हर रोज अर दिन लेते आते और जो बाजो में धंटे वाला बटने उसे जरूर दबा दीजिए जिसको आपको हमारी नौट एपिजन सबसे पहले मिल जाए अब हम आचुके बजाज फाइनस के कोटरली रिजल्ट के उपर आप देख लिए जिन नेट सब जो पिछले कोटर से इस कोटर में 9.30% के एक अपसड हमें देखने को मिली है बाग में आप देख लिए जिन नेट प्रोफिट देख लिए जिसमें भी पिछले कोटर से इस कोटर में 1.63% के एक अपसड हमें देखने को मिली है जो एक downside हमें देखने को मिले वो है operating profit margin में operating profit margin में 1.62% के downside हमें देखने को मिले है जो इतनी बड़ी बूरी बात नहीं है अब हम budget finance के quarterly year to year result के बारे में बात करेंगे आप इसमें net sales देख लीजिए 47.38% के एक बढ़िया सी upside हमें देखने को मिले है आप इसमें net profit देख लीजिए net profit में 42.49% के एक बढ़िया सी हमें upside देने को मिली है आप इसमें operating profit margin देख लीजिसमें भी 1.13% के एक बढ़िया सी हमें upside देखने को मिली है जो हम देख सकते हैं मिंस के हमें दोनों result देखें तो हमें रिजल्ट से तो यही पता चल रहा है कि रिजल्ट तो बहुत अच्छे है, हाला कि NBFC डाउन चल रहे हैं, फिर भी बजास फैनाइस के रिजल्ट तो अच्छे ही हम बोल सकते हैं, चलिए अब जानते हैं कि क्या मिन्स के चार्ट के उपर कहां सपोर्ट लेके उपर शक्ता है और ब्रोडर मार्केट भी आभी डाउन है, तो यह भी हो सकता है कि इसमें विक्वालिबी हो सकती है, तो देखते हैं कहां पे हम यह सपोर्ट पे मिल सकता है, कहां पे हमें करत चैया फोर लोंग टरम और picking स्विंग डिखा है और आप जहां पे हमें वो लेवल है जहां पे हमें बाई की एक opportunity मिल सकती है और आपको भी किशी stock के बारे में query हो या जानना हो तो आप हमें comment box में comment करके बता सकते हैं हम उस पे एक detail वीडियो बनाएंगे तो आपको एक basic idea आ सके उस stock के बारे में अब हम आ चुके बजाज finance के chart के उपर आप देख लिजे अभी हाल फिलाल में बहुत सी गिराउट आपको देखने को मिलेगी बहुत बड़ी red candle भी देख लेगी यह इदर 5 से 7 में इसके 8% जितना था बात में इदर भी बहुत है आज में इसके 4% downside गया है आज तो उसका result अच्छा है फिर भी downside गया है तो देखते क्या होता है आगे तो में इसके आप देख लिजे जो इसकी long term support line बोल सकते हैं चाहें यह support लेता है उसने तो आज उसको break कर दिया देखो यह आज उसको break करके नीचे trade में इसके closing दी मतलब यह line कोशी थी देखो यह जी लाइन 하고 दिये लाइन 하고 उसको तो break करके नीचे आगया it तो यह तो में स्के अभी में निकल गए यह support line निकलगया में सके वह निकल के नीचे आगया तो मेरी स्के अभी half purl में जो इसकी दूसरी जो horizontal support लाइन थी वह भी कितने थी 3,000 पे मैं इसके 3,000 पे थी तो वो भी मैं इसके उसको लोके touch करके आगया मैं इसके अगर इसके नीचे closing तो नहीं दी मैं इसके उसको touch करके उपर आया था तो बाद में देख ये तो हो गए दो अभी हाल फिलाल के पूट लगर और बी नीचे के point चाहिए मेरको और भी नीचे की support line चाहिए तो यह दूसरी support line यह 2854 अठाइससो चोपन यह मिन्सके अठाइससो पचास के करिब आप इसको मान सकते हैं यहां इधर तक जाएगे मिन्सके इधर गया और इधर एक reversal का sign दे दिया confirmation के साथ तो आप बाद में उसे बोल सकते हैं कि यह यहां से उपर जाएगा और बाद में इधर आप swing trading वाले swing trading कर ले सकते हैं और long term वाले तो के लिए ते long term ने इस दर आपको एक बहतरीन opportunity मिल सकते हैं अगर यह 2800 और साड़े 2800 के करीब आ चुका अब हम इसमें moving average की स्थिती जान लेते तो आप देख लीजिए moving average जो 50 और 100 उसको तो दोनों को break कर दिया है अब यह बचती कौन सी है 200 की moving line मिंसके 200 days की moving average की line हमारी जो support line है और यह moving average है वो दोनों pass में ही है तो हो सकता है कि यह इधर भी support लेके उपर जाए लेकिन क्या है कि पहले आप wait कर लो उसको नीचे आने दो देखो कि यह इधर support लेने की कोशिस करता है या इसको भी break करके नीचे चला जाता है इधर support लेने अच्छा होगा हाल फिलाल में RSI क्या कहता है आल फिलाल में RSI 28 है मतलब आप देखो strictly देख लो तो यह oversold नहीं है लेकिन majority जो normal trader यूज करते है mostly में भी यूज करता हूँ 30 से 70 का level यूज करता हूँ मतलब 30 का level यूज किया मैंने तो मतलब यह oversold है मतलब आहल फिलाल में अगर में देखो में कहिना चाहूँ तो आहल फिलाल में RSI अभी oversold चल रहा है तो हो सकता है कि यह overboard के लिए जाने को तयार हो मतलब इधर से upset जाए तो upset जाएगा means कि यह market में अप मुआएगा तभी ज लाएंगे और अभी तक आपने हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और जो बाजू में घंटे वाला बटने उसे जरूर दबा दीजिए चलिए मिलते अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टट्टा गुडबाई जै झाले इन